नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study home पर। दोस्तों, मध्यकालीन भारतीय इतिहास के इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे लोदी वंश के बारे में। इससे पहले के वीडियो में हमने डिस्कस किया था सैयद वंश के बारे में। दोस्तों, सैयद वंश के बाद दिल्ली पर शासन आता है लोदी वंश का, और जिसका पहला शासक होता है बहलोल लोदी, जिसका शासनकाल रहता है चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी ईस्वी तक। वह दिल्ली में प्रथम अफगान राज्य का संस्थापक था। वह अफगानिस्तान के गिलजाई कबीले की महत्वपूर्ण शाखा साहू खेल में पैदा हुआ था। 19 अप्रैल चौदह सौ इक्यावन को बहलोल बहलोल शाह गाजी की उपाधि से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा था। चूँकि वह लोदी कबीले का अग्रगामी था, इसलिए उसके द्वारा स्थापित वंश को लोदी वंश कहा जाता है। चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में जब सैयद वंश के अलाउद्दीन आलम शाह ने दिल्ली का तख्त छोड़ा, उस समय बहलोल लाहौर और सरहिंद का सूबेदार था। उसने अपने वजीर हमीद खां की सहायता से दिल्ली के तख्त पर कब्जा कर लिया। बहलोल लोदी पहला अफगान सुल्तान। बहलोल लोदी दिल्ली का पहला अफगान सुल्तान था जिसने लोदी वंश की शुरुआत की। बहलोल के सुल्तान बनने के समय दिल्ली सल्तनत नाम मात्र की थी। बहलोल सूरवीर, युद्धप्रिय एवं महत्वाकांक्षी व्यक्ति था। उसकी अधिकांश शक्ति सरकी शासकों से लड़ने में ही लगी रही। अपनी स्थिति मजबूत करने के लिए उसने रोह के अफगानों को भारत आमंत्रित किया। अपनी स्थिति कमजोर देखकर बहलोल ने रोह के अफगानों को यह सोचते हुए बुलाया कि वे अपनी गरीबी के कलंक से छूट जाएंगे और मैं आगे बढ़ सकूंगा। अफगान इतिहासकार अब्बास खां सरवानी लिखता है कि इन फरमानों को पाकर रोह के अफगान सुल्तान बहलोल की खिदमत में हाजिर होने के लिए टिड्डियों के दल की तरह आ गए। हो सकता है कि इस बात को बढ़ा चढ़ाकर कहा गया हो, लेकिन यह सत्य है कि अफगानों के आगमन से बहलोल न केवल सरकियों को हराने में सफल हुआ, बल्कि भारत में मुस्लिम समाज की संरचना में भी अंतर आया। उत्तर और दक्षिण दोनों ओर अफगान बहुसंख्यक और महत्वपूर्ण हो गए थे। बहलोल लोदी ने रोह के अफगानों को योग्यता के अनुसार जागीरें प्रदान की। उसने जौनपुर, मेवाड़, संभल तथा रेवाड़ी पर अपनी सत्ता फिर से स्थापित की और दोआब के सरदारों का दमन किया।
उसने ग्वालियर पर भी कब्जा कर लिया। इस प्रकार उसने दिल्ली सल्तनत का पुराना दरबार एक प्रकार से फिर से कायम किया। वह गरीबों से हमदर्दी रखता था और विद्वानों को का आश्रयदाता था। दरबार में शालीनता और शिष्टाचार के पालन पर जोर देकर और अमीरों को अनुशासन में बांधकर उसने सुल्तान की प्रतिष्ठा को बहुत ऊपर उठा दिया। उसने दोआब के विद्रोही हिंदुओं का कठोरता के साथ दमन किया। बंगाल के सूबेदार तुगरिल खां को हराकर मार डाला और उसके प्रमुख समर्थकों को बंगाल की राजधानी लखनौती के मुख्य बाजार में फांसी पर लटकवा दिया। इसके उपरांत अपने पुत्र बुगरा खां को दिल्ली का बुगरा खां को बंगाल का सूबेदार नियुक्त करके यह चेतावनी दे दी कि उसने भी यदि विद्रोह का प्रयास किया तो उसका भी हश्र वही होगा जो तुगरिल खां का हो चुका है। बहलोल लोदी एक दूरदर्शी व्यक्ति के रूप में। बहलोल ने अपना ध्यान सुरक्षा पर केंद्रित किया, जिसके लिए उस समय पश्चिमोत्तर सीमा पर मंगोलों से खतरा था, जिसके लिए उस समय पश्चिमोत्तर सीमा पर मंगोलों से खतरा था। वे किसी भी समय भारत पर आक्रमण कर सकते थे। अतः बहलोल ने अपने बड़े लड़के मोहम्मद खां को सुल्तान का हाकिम नियुक्त किया और स्वयं भी सीमा के आसपास ही पड़ाव डालकर रहने लगा। उसका डर बेबुनियाद नहीं था। मंगोलों ने 1278 ईस्वी में भारत पर आक्रमण करने का प्रयास किया, किंतु शाह आलम मोहम्मद खां ने उन्हें पीछे खदेड़ दिया। चौदह में पुनः आक्रमण कर वे मुल्तान तक बढ़ाए और शहजादे पर हमला करके उसे मार डाला। सुल्तान के लिए, जो कि अपने बड़े बेटे से बहुत प्यार करता था और यह उम्मीद लगाए बैठा था कि उसका वह उसका उत्तराधिकारी होगा, यह भीषण आघात था। बहलोल की अवस्था उस समय 80 वर्ष की हो चुकी थी और पुत्र शोक में उसकी मृत्यु हो गई। उसकी गणना दिल्ली के सबसे शक्तिशाली सुल्तानों में होती है। बहलोल लोदी सहृदय व्यक्ति के रूप में। बहलोल अपने सरदारों को मसनद ए अली कहकर पुकारता था। बहलोल लोदी का राजत्व सिद्धांत समानता पर आधारित था। वह अफगान सरदारों को अपने समकक्ष मानता था। वह अपने सरदारों के खड़े रहने पर खुद भी खड़ा रहता था। बहलोल लोदी ने बहलोली सिक्के का प्रचलन करवाया, जो अकबर के समय तक उत्तर भारत में विनिमय का प्रमुख साधन बना रहा।
बहलोल लोदी धार्मिक रूप से सहिष्णु था। उसके सरदारों में कई प्रतिष्ठित सरदार हिंदू थे। इनमें राय प्रताप सिंह, राय किरण सिंह, राय नर सिंह, राय त्रिलोकचंद और राय दांदू प्रमुख हैं। दोस्तों, बहलोल लोदी की मृत्यु के बाद सिकंदर लोदी गद्दी पर बैठता है। सिकंदर लोदी जो कि बहलोल लोदी का पुत्र एवं उत्तराधिकारी था, इसका मूल नाम निजाम खां था और यह 17 जुलाई चौदह सौ नवासी को सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि से सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि से दिल्ली के सिंहासन पर बैठ बैठा। वह स्वर्णकार यानी सुनार हिंदू माँ की संतान था। धार्मिक दृष्टि से सिकंदर लोदी असहिष्णु था। वह विद्या का पोषक एवं प्रेमी था। गले की बीमारी के कारण 21 नवंबर 1517 को उसकी मृत्यु हो गई। सिकंदर लोदी के विजय विजय अभियान। सिंहासन पर बैठने के उपरांत सुल्तान ने सर्वप्रथम अपने विरोधियों में चाचा आलम खां, ईसा खां, आजम हुमायूं जो कि सुल्तान का भतीजा था, तथा जालरा के सरदार तातार खां को परास्त किया। सिकंदर लोदी ने जौनपुर को अपने अधीन करने के लिए अपने बड़े भाई बारबक शाह के खिलाफ अभियान किया, जिसमें उसे पूर्ण सफलता मिली। जौनपुर के बाद सुल्तान सिकंदर लोदी ने चौदह सौ चौरानवे में बनारस के समीप हुए एक युद्ध में हुसैन शाह सरकी को परास्त कर बिहार और दिल्ली, बिहार को दिल्ली में मिला लिया। इसके बाद उसने तिरहुत के शासन को अपने अधीन किया। राजपूत राज्यों में सिकंदर लोदी ने धौलपुर, मंदरेल, उतागिरी, नरवर एवं नागौर को जीता, परंतु ग्वालियर पर अधिकार नहीं कर सका। राजस्थान के शासकों पर प्रभावी नियंत्रण रखने के लिए तथा व्यापारिक व्यापारिक शहरों की नींव डाली। उसने राजस्थान के शासकों पर प्रभावी नियंत्रण रखा और व्यापारिक शहर की नींव डाली। सिकंदर लोदी का शासन प्रबंध। सिकंदर शाह लोदी गुजरात के महमूद बेगड़ा महमूद बेगड़ा और मेवाड़ के राणा सांगा का समकालीन था। उसने दिल्ली को इन दोनों से मुकाबले के योग्य बनाया। उसने उन अफगान सरदारों को दबाने की कोशिश भी की जो जातीय स्वतंत्रता के आदी थे और सुल्तान को अपने बराबर समझते थे। सिकंदर ने जब सरदारों को अपने सामने खड़े होने का हुक्म दिया ताकि उनके ऊपर अपनी महत्ता प्रदर्शित कर सके। जब शाही फरमान भेजा जाता था, तब सरदारों को शहर से बाहर आकर आदर के साथ उनका स्वागत करना पड़ता था। जिनके पास जागीरें थीं, उन्हें नियमित रूप से उनका लेखा देना होता था और हिसाब में गड़बड़ करने वाले और भ्रष्टाचारी जागीरदारों को कड़ी सजाएं दी जाती थीं। लेकिन सिकंदर लोदी को इन सरदारों को काबू में रखने में अधिक सफलता प्राप्त नहीं हुई। अपनी मृत्यु के समय बहलोल लोदी ने अपने पुत्रों एवं रिश्तेदारों में राज्य बांट दिया था। यद्यपि सिकंदर एक बड़े संघर्ष के बाद उसे फिर से एकत्र करने में सफल हुआ था, लेकिन सुल्तान के पुत्रों में राज्य के बंटवारे का विचार अफगानों के दिमाग में बना रहता था। सिकंदर लोदी के द्वारा किए गए सुधार कार्य। सिकंदर शाह ने भूमि के लिए एक प्रमाणिक पैमाना गज ए सिकंदरी गजे सिकंदरी का प्रचलन करवाया, जो तीस इंच का होता था। उसने अनाज पर से चुंगी हटा दी और अन्य व्यापारिक कर हटा दिए, जिससे अनाज, कपड़ा एवं आवश्यकता की अन्य वस्तुएं सस्ती हो गईं। सिकंदर लोदी ने खाद्यान्न पर से जकात कर हटा हटा लिया तथा भूमि में गढ़े हुए खजाने में से कोई हिस्सा नहीं लिया। अपने व्यक्तिगत, अपने व्यक्तित्व की सुंदरता बनाए रखने के लिए वह दाढ़ी नहीं रखता था। सिकंदर लोदी ने अफगान सरदारों से समानता की नीति का परित्याग करके सेठता की नीति का अनुसरण किया। सिकंदर लोदी सल्तनत काल का एकमात्र सुल्तान हुआ जिसने खुम्स से कोई हिस्सा नहीं लिया। उसने निर्धनों निर्धनों के लिए मुफ्त भोजन की व्यवस्था कराई। उसने आंतरिक व्यापार कर को समाप्त कर कर दिया और गुप्तचर विभाग का पुनर्गठन किया। सिकंदर लोदी एक असहिष्णु व्यक्ति के रूप में धार्मिक दृष्टि से सिकंदर लोदी असहिष्णु था। उसने हिंदू मंदिरों को तोड़कर वहां पर मस्जिद का निर्माण करवाया। एक इतिहासकार के अनुसार सिकंदर ने नगरकोट के ज्वालामुखी मंदिर की मूर्ति को तोड़कर उसके टुकड़ों को कसाईयों को मांस तोलने के लिए दे दिया था। सिकंदर लोदी ने हिंदुओं पर जजिया कर पुनः लगा दिया। उसने एक ब्राह्मण को इसलिए फांसी दे दी क्योंकि उसका कहना था कि हिंदू और मुस्लिम समान रूप से पवित्र हैं। मुसलमानों को ताजिया निकालने एवं मुसलमान स्त्रियों को पीरों और संतों की मजार पर जाने पर सुल्तान ने प्रतिबंध लगाया। क्रोध में उसने सरकी शासकों द्वारा जौनपुर में बनवाई गई एक मस्जिद तोड़ने का आदेश दिया, यद्यपि उलेमाओं की सलाह पर आदेश वापस ले लिया गया था।
सिकंदर लोदी की मृत्यु। जीवन के अंतिम समय में सुल्तान सिकंदर शाह के गले में बीमारी होने के कारण 21 नवंबर 1517 को उसकी मृत्यु हो गई। आधुनिक इतिहासकार सिकंदर लोदी को लोदी वंश का सबसे सफल शासक मानते हैं। सिकंदर लोदी सिकंदर लोदी कहता था कि यदि मैं अपने एक गुलाम को भी पालकी में बैठा दूं तो मेरे आदेश पर मेरे सभी सरदार उसे अपने कंधों पर उठाकर ले जाएंगे। सिकंदर लोदी प्रथम सुल्तान था जिसने आगरा को अपनी राजधानी बनाया। निष्पक्ष न्याय के लिए मियां भुआ को नियुक्त किया। सुल्तान शहनाई सुनने का शौकीन था। विद्वानों का संरक्षणदाता। सिकंदर लोदी सिकंदर शाह लोदी विद्या का पोषक था। वह विद्वानों और दार्शनिकों को बड़े बड़े अनुदान देता था। इसलिए उसने दरबार में उसके दरबार में अरब और ईरान सहित अरब और ईरान सहित विभिन्न जातियों और देशों के सुसंस्कृत विद्वान पहुंचते थे। सुल्तान के प्रयत्नों से कई संस्कृत ग्रंथ फारसी में अनुवादित हुए। उसके आदेश पर संस्कृत के एक आयुर्वेदिक आयुर्वेद ग्रंथ का फारसी में फरहंगे सिकंदरी के नाम से अनुवाद हुआ। उसका उपनाम गुलरुखी था। इसी उपनाम से वह कविताएं लिखा करता था। उसने संगीत के एक ग्रंथ लज्जते सिकंदर शाही की रचना की। सिकंदर शाह लोदी स्वयं भी शिक्षित और विद्वान था। विद्वानों को संरक्षण देने के कारण उसका दरबार विद्वानों का केंद्र स्थल बन गया था। प्रत्येक रात्रि को सत्तर विद्वान उसके पलंग के नीचे बैठकर विभिन्न प्रकार की चर्चा किया करते थे। उसने मस्जिदों को सरकारी संस्थाओं का स्वरूप प्रदान करके उन्हें शिक्षा केंद्र बनाने का प्रयत्न किया था। मुस्लिम शिक्षा में सुधार करने के लिए उसने तुलुम्बा के विद्वान शेख अब्दुल्ला और शेख अजीजुल्ला को बुलाया था। उसने उसके शासनकाल में हिंदू भी बड़ी संख्या में फारसी सीखने लगे थे और उन्हें उच्च पदों पर रखा गया था। दोस्तों, सिकंदर लोदी की मृत्यु के बाद उसका बेटा इब्राहिम लोदी गद्दी पर बैठता है। दोस्तों, सिकंदर शाह लोदी के मरने के बाद अमीरों ने आम सहमति से उसके पुत्र इब्राहिम लोदी, जो कि 1517 से 1526 ईस्वी तक गद्दी पर बैठा, को 21 नवंबर 1517 को आगरा के सिंहासन पर बैठा दिया। अपने शासनकाल के शुरू में उसने राजपूतों से ग्वालियर छीन लिया, परंतु उसने अफगान सरदारों को कड़े नियंत्रण में रखने की जो नीति अपनाई तथा उनके साथ जिस प्रकार का कठोर व्यवहार किया, उससे वे उसके विरोधी बन गए।
इब्राहिम लोदी दिल्ली का अंतिम सुल्तान था। 21 अप्रैल 1526 को पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी की हत्या कर दी गई। इब्राहिम लोदी की असफलता। इब्राहिम लोदी ने राज्य का विभाजन करके अपने भाई जलाल खां को जौनपुर का शासक नियुक्त किया, परंतु बाद में जौनपुर को अपने राज्य में मिला लिया। सिंहासन पर बैठने के उपरांत इब्राहिम ने आजम हुमायूं शेरवानी को ग्वालियर पर आक्रमण करने हेतु भेजा। वहां के तत्कालीन शासक विक्रमजीत सिंह ने इब्राहिम की अधीनता स्वीकार कर ली। मेवाड़ के शासक राणा सांगा के विरुद्ध इब्राहिम लोदी का अभियान सफल रहा। खतौली के युद्ध में इब्राहिम लोदी राणा सांगा से हार गया। इस युद्ध में राणा सांगा ने अपना बायां हाथ खो दिया था। राणा सांगा ने चंदेरी पर अधिकार कर लिया। राणा सांगा और इब्राहिम लोदी के बीच झगड़े का कारण मेवाड़ एवं इब्राहिम लोदी के बीच झगड़े का मुख्य कारण मालवा पर अधिकार को लेकर था। इब्राहिम के भाई जलाल खान ने जौनपुर को अपने अधिकार में कर लिया था। उसने कालपी में जलालुद्दीन की उपाधि के साथ अपना राज्याभिषेक करवाया। इब्राहिम लोदी ने लोहानी, फार्मूली एवं लोदी जातियों के दमन का पूर्ण प्रयास किया, जिसने जिससे शक्तिशाली सरदार असंतुष्ट हो गए। इब्राहिम लोदी की पराजय एवं मृत्यु। इब्राहिम के असंतुष्ट सरदारों ने सरदारों में पंजाब का शासक दौलत खान लोदी एवं इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खान ने काबुल के तैमूर वंशी शासक बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण दिया। भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण दिया। बाबर ने यह निमंत्रण स्वीकार कर लिया और वह भारत आया। 21 अप्रैल 1526 को पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य हुए भयानक संघर्ष में लोदी की बुरी तरह हार हुई और उसकी हत्या कर दी गई। इब्राहिम लोदी की सबसे बड़ी दुर्बलता उसका हठी स्वभाव था। उसके समय की प्रमुख विशेषता उसका अपने सरदारों से संघर्ष था। इब्राहिम की मृत्यु के साथ ही दिल्ली सल्तनत समाप्त हो गई और बाबर ने भारत में एक नवीन वंश, मुगल वंश की स्थापना की। उसके बारे में विद्वानों के विचार फरिश्ता के अनुसार वह मृत्यु पर्यंत लड़ा और एक सैनिक भांति मारा गया। न्याम न्यामतुल्लाह का विचार है कि सुल्तान इब्राहिम लोदी के अतिरिक्त भारत का कोई अन्य सुल्तान युद्ध स्थल में नहीं मारा गया।
दोस्तों, आइए अब जानते हैं लोदी वंश के आलम खां के बारे में। दोस्तों, आलम खां सुल्तान बहलोल लोदी, जिसका शासनकाल चौदह सौ इक्यावन से नवासी तक था, इसका तीसरा बेटा था और दिल्ली के अंतिम सुल्तान इब्राहिम लोदी, जिसका शासनकाल 1517 से 1526 तक था, उसका चाचा था। आलम खां अपने भतीजे की अपेक्षा अपने को दिल्ली का दिल्ली सल्तनत का असली हकदार समझता था। जब वह अपने बल पर इब्राहिम लोदी को गद्दी से नहीं हटा सका तो उसने लाहौर के हाकिम दौलत खां दौलत खां लोदी से मिलकर बाबर को हिंदुस्तान पर हमला करने के लिए निमंत्रण दिया। इसके फलस्वरूप बाबर ने भारत पर हमला किया और पानीपत की पहली लड़ाई, जो कि पंद्रह छब्बीस ईस्वी में इब्राहिम लोदी के साथ लड़ी गई, उसमें इब्राहिम लोदी को हराने के बाद मौत के घाट उतार दिया। इसके तदुपरांत बाबर स्वयं दिल्ली के तख्त पर बैठ गया और आलम शाह की सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया और आलम खां की कुछ समय के बाद मृत्यु हो गई। तो दोस्तों, इस तरह से दिल्ली पर या भारत पर लोदी वंश का शासन समाप्त हो जाता है और अब शासन आता है मुगल वंश का। तो दोस्तों, हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप इन्हें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपने हमारा चैनल Study Home सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद।